नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Kaushik ji टेक्निकल में। आज की इस वीडियो में दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ही सरल तरीके से मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि अप्लाइड मैकेनिक्स में आपको क्या पढ़ना है। हिंदी और english दोनों भाषा में। मेरी ये वीडियो पहले भी आ चुकी है, लेकिन उस वीडियो में बहुत ही कमेंट थे कि सर हिंदी में बताओ, हिंदी में बताओ, क्योंकि B T U P board है जो है हिंदी भी english में दोनों है। तो मैंने सोचा चलो इस इस बारे में एक और वीडियो बना के छोटी से छोटी आपको बता दी जाए कि कैसे है हिंदी में या english में, ठीक है। तो परिचय देखते हैं। सबसे पहला जो मैकेनिक्स में आपको परिचय, तो परिचय आपको जानते ही है कि मैकेनिक्स क्या है, उसका परिचय हिसाब से देखना है, ठीक है। तो परिचय जिसको हम कहते हैं इंट्रोडक्शन, ठीक है ना। इतने तो पढ़े हो गए, तो परिचय हो गया आपका इंट्रोडक्शन, पहला चैप्टर। अच्छा, नेक्स्ट चैप्टर है, बहुत ही शॉर्ट वीडियो करने वाले हैं क्योंकि ज़्यादा टाइम नहीं है हमारे पास और आपके पास भी। तो नेक्स्ट है हमारा बलों के निकाय, बलों का निकाय, सिस्टम ऑफ फोर्सेस, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसके इंपॉर्टेंट हम आगे भी बता देंगे, ठीक है। फिर है हमारा नेक्स्ट घूर्ण, घूर्ण, घूर्ण मीन्स मोमेंट, मोमेंट, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, अभी ये इंपॉर्टेंट चैप्टर हम आगे बताएंगे, अभी नहीं, ठीक है ना। अभी तो इसके मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर भी आएंगे, ठीक है ना। तो घूर्ण, मोमेंट। अच्छा, उसके बाद है हमारा बलयुग्म, कपल्स, ठीक है, बलयुग्म कपल। अच्छा, नेक्स्ट चैप्टर है हमारा संतुलन के सामान्य प्रतिबंध, ठीक है, जनरल कंडीशन ऑफ इक्विलिब्रियम, ठीक है ना। तो ये वाला भी चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट दोस्तों हमारा चैप्टर है घर्षण, फ्रिक्शन, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। ये तो बहुत सरल है, ज़्यादा हार्ड नहीं है। तीन चार तरह के फ्रिक्शन है इसमें, जो आपने इलेवन ट्वेल्थ में पढ़े होंगे, टेंथ में भी पढ़े होंगे, तो ज़्यादा नहीं है। अच्छा, नेक्स्ट हमारा मशीन, मशीन है और मशीन बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इसमें से आपको थ्योरी भी आती है और डेरिवेशन तो नहीं आते, कोई पता नहीं आ भी जाए तो, क्योंकि मैकेनिक्स में कोई पता नहीं रहता कि डेरिवेशन आने हैं या फिफ्टी फिफ्टी का आता है, ठीक है ना। जैसे पचास नंबर का तो पच्चीस नंबर के डेरिवेशन और पच्चीस, वो पच्चीस नंबर की थ्योरी और पच्चीस नंबर के आपके न्यूमेरिकल या डेरिवेशन, ठीक है, आधा आधा उसमें से। अच्छा, थ्योरी ज़्यादा ज़्यादा कभी कभार तो पच्चीस तीस नंबर की आ जाती है, कभी कभार आपकी लास्ट पंद्रह नंबर की, कोई पता नहीं रहता, ठीक है, थ्योरी का, लेकिन डेरिवेशन और न्यूमेरिकल पक्का है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों, मशीना हो गया। उसके बाद है हमारा गुरुत्व केंद्र, गुरुत्व केंद्र सेंटर ऑफ ग्रेविटी, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। उसके बाद जो प्रायोगिक कार्य जो आपके प्रैक्टिकल लैब में कराएंगे, इसमें दो चार प्रैक्टिकल जो भी लिखवाएं वो है। अच्छा, उसके बाद जो ये आठ चैप्टर हैं, आठ में से आपको इम्पोर्टेंट बता दिए जाएंगे कौन कौन से इम्पोर्टेंट है, ठीक है ना। तो छोटी थी वीडियो, वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों में शेयर करना और चैनल को पहली बार आते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।